रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन आधिकारिक यात्रा पर मंगोलिया पहुँच गए हैं और पुतिन की ये यात्रा जापानी सेना पर सोवियत मंगोलियाई सैनिकों की संयुक्त जीत की पिचासीवीं वर्षगांठ पर हो रही है। लेकिन इस बीच चर्चा ये है कि वो गिरफ्तार हो सकते हैं। वो कैसे, इस रिपोर्ट में समझिए। मंगोलिया रूस का पड़ोसी देश है। पुतिन सोमवार की शाम को मंगोलिया की राजधानी उलान बटार पहुँचे और पुतिन के मंगोलिया पहुँचते ही उनकी गिरफ्तारी की मांग उठने लगी है, क्योंकि मंगोलिया internationalcriminalcourt का सदस्य है और कोर्ट की तरफ से पुतिन पर गिरफ्तारी warrant जारी है। रूसी मीडिया स्पुतनिक ने बताया कि मंगोलिया में व्लादिमीर पुतिन रूस मंगोलिया कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के साथ ही द्विपक्षीय संबंधों को आगे बढ़ाने पर बातचीत करेंगे। इसके साथ ही व्लादिमीर पुतिन खालखिन गोल युद्ध की पिचासवीं वर्षगांठ पर होने वाले कार्यक्रमों में भी शामिल होंगे। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि साल 2019 के बाद व्लादिमीर पुतिन पहली बार मंगोलिया गए हैं। दरअसल internationalcriminalcourt यानी ICC ने इसी साल मार्च महीने में व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ गिरफ्तारी warrant जारी कर दिया था। अब ICC का कहना है कि यूक्रेन युद्ध में व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ अपराध के पर्याप्त सबूत हैं। ICC ने यह भी कहा कि यूक्रेन के अनाथालयों और बाल गृहों में सैकड़ों बच्चों को रूस लाया गया है, जिससे इन बच्चों को रूस में रह रहे लोग गोद ले सकें। हालाँकि रूस ने ICC के इन आरोपों को खारिज कर दिया और इसके साथ ही ICC की वैधानिकता पर ही सवाल उठा दिया। व्लादिमीर पुतिन दुनिया के दूसरे सबसे ताकतवर देश के राष्ट्रपति हैं। ऐसे में इस बात की कोई उम्मीद नहीं है कि वो ICC के आदेशों को मानेंगे। रूस पहले से ही ICC को मान्यता नहीं देता है। ऐसे में रूस के अंदर व्लादिमीर पुतिन की गिरफ्तारी नहीं हो सकती। इसके अलावा उनके देश में नहीं रहने पर इस तरह का मुकदमा चलाना संभव नहीं है। रूसी मीडिया स्पुतनिक ने यह भी बताया कि राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन रूस मंगोलिया कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के सहित द्विपक्षीय संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए मंगोलिया पहुँचे हैं और 2019 के बाद से ही पुतिन की ये पहली मंगोलिया यात्रा है। इस दौरान पुतिन खालखिन गोल युद्ध की जो वर्षगांठ है वो भी मनाएँगे। पुतिन दुनिया के दूसरे सबसे शक्तिशाली देश के राष्ट्रपति हैं, तो इस बात की कोई संभावना नहीं है कि रूस internationalcriminalcourt के आदेशों की रत्ती भर भी परवाह करेगा या किसी देश को ऐसा करने देगा। आपको बता दें कि ICC के अधिकार क्षेत्र को ही रूस मान्यता नहीं देता। ऐसे में पुतिन की रूस के अंदर गिरफ्तारी का तो कोई सवाल नहीं उठता, लेकिन क्या मंगोलिया में ऐसा हो सकता है? पुतिन की गैर हाजिरी में मुकदमा चलाए जाने का कोई तुक भी नहीं बनता। ICC का मानना है कि राष्ट्रपति पुतिन पर यू, यूक्रेन के युद्ध अपराधों के आरोप लगाने वाले पर्याप्त सबूत हैं और मंगोलिया भी ICC का सदस्य है, तो ऐसे में सवाल उठने लगे हैं। ICC ने बयान में आरोप लगाया था कि यूक्रेन के सैकड़े बच, सैकड़ों बच्चों को अनाथालयों और बाल गृहों से रूस लाया गया था और ये सबसे बड़ा आरोप लगाया गया जिसे रूस ने खारिज भी किया।
और icc की वैधानिकता पर सवाल उठाया। अब देखना है कि पुतिन का जो ये मंगोलिया विजिट है वो कैसा रहता है। मंगोलिया में ये जो सवाल उठाए जा रहे हैं कि उन्हें गिरफ्तार किया जाए, वहाँ की सरकार इस पर अपना क्या रुख अपनाती है, क्योंकि वो तो स्वागत कर रही है पुतिन का और अलग-अलग बायलैटरल टॉक्स के लिए अग्रसर है। ऐसे में क्या पुतिन पर icc का कोई भी प्रभाव मंगोलिया में देखने को मिलेगा, ये देखना बहुत ही महत्वपूर्ण है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।